नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
महागठबंधन ने जारी किया घोषणा पत्र, जनता से किए सात वादे। झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए महागठबंधन ने मंगलवार को संयुक्त रूप से अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। इस घोषणा पत्र को एक वोट सात गारंटी का नाम दिया गया है। घोषणा पत्र में maya saman yojana, सामाजिक न्याय, खाद्य सुरक्षा, रोजगार एवं स्वास्थ्य सुरक्षा, शिक्षा और किसान कल्याण की बात की गई है। महागठबंधन की प्रेस कॉन्फ्रेंस में Hemant Soren और मल्लिकार्जुन खड़गे समेत कई दिग्गज नेता मौजूद रहे। बता दें, 1932 के खतियान पर आधारित स्थानीय नीति लाने, सरना धर्म कोड को लागू करवाने के साथ साथ क्षेत्रीय भाषा संस्कृति के संरक्षण को संकल्पित करना, वहीं दिसंबर 2024 से maya saman yojana के अंतर्गत पच्चीस सौ रुपये की समान राशि देना और एसटी को 28 प्रतिशत, एससी को 12 प्रतिशत और ओबीसी को 27 प्रतिशत एवं अल्पसंख्यक के हितों का संरक्षण करने हेतु संकल्पित। वहीं राशन वितरण में सात किलो प्रति व्यक्ति किया जाएगा। साथ ही साथ गैस सिलेंडर राज्य के हर गरीब परिवार को चार सौ पचास रुपये में दिए जाएंगे। वहीं झारखंड के 10 लाख युवक युवतियों को नौकरी एवं रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। 15 लाख तक पारिवारिक स्वास्थ्य बीमा भी दिया जाएगा। वहीं राज्य के सभी प्रखंडों में डिग्री कॉलेज तथा जिला मुख्यालयों में इंजीनियरिंग, मेडिकल कॉलेज और यूनिवर्सिटी की स्थापना कराई जाएगी। वहीं पाँच पाँच सौ एकड़ का औद्योगिक पार्क भी बनाया जाएगा। वहीं धान के एमएसपी को चौबीस सौ से बढ़ाकर बत्तीस सौ रुपये करने के साथ साथ लाह तसर की भी बीज में पचास प्रतिशत तक की वृद्धि की जाएगी। Hemant Soren का हेलीकॉप्टर रोके जाने मामले में चुनाव आयोग का एक्शन। झारखंड में मंगलवार सुबह से ही हेलीकॉप्टर का मुद्दा गर्माता जा रहा है। दरअसल झामुमो ने आरोप लगाया है कि प्रधानमंत्री मोदी की सुरक्षा का हवाला देते हुए मुख्यमंत्री Hemant Soren के हेलीकॉप्टर को उड़ने से रोक दिया गया। झामुमो का कहना है कि सीएम सोरेन को उड़ान भरने के लिए करीब डेढ़ दो घंटे तक इंतजार करना पड़ा। ऐसे में अब इस मामले में चुनाव आयोग ने एक्शन लिया है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने बिरसा मुंडा एयरपोर्ट अथॉरिटी के निदेशक को वास्तुस्थिति से अवगत कराने के लिए पत्र लिखा है। बता दें, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि विधानसभा निर्वाचन 2024 में सभी प्रत्याशियों के लिए एक समान अवसर उपलब्ध कराने के उद्देश्य से राज्य में भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देश का अनुपालन कराया जा रहा है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा द्वारा उनके स्टार प्रचारक Hemant Soren का हेलीकॉप्टर रोके जाने की शिकायत प्राप्त हुई है। संबंधित मामले पर बिरसा मुंडा एयरपोर्ट अथॉरिटी के निदेशक को 6 नवंबर पूर्वाह्न तक वास्तु स्थिति से अवगत कराने के लिए पत्र लिखा गया है। दस लाख नौकरी महिलाओं को पच्चीस सौ रुपये की सम्मान राशि cm Hemant Soren की घोषणा। झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस, जेएमएम, आरजेडी और माकपा ने मंगलवार को संयुक्त घोषणा जारी किया है। अपने घोषणा पत्र में इंडिया गठबंधन ने कई बड़े दावे किए हैं। इंडिया गठबंधन ने मैनिफेस्टो में सात गारंटी का ऐलान किया है, जिसमें दस लाख नौकरी देने का वादा शामिल है। इसके अलावा महिलाओं को कई अधिकार देने का ऐलान है। वहीं सरना धर्म कोड भी लागू करने की गारंटी है। इसके साथ साथ उन्नीस सौ बत्तीस आधारित खतियान की भी गारंटी दी गई है।
बता दें, जेएमएम और कांग्रेस ने 10 लाख नौकरी का वादा किया है। इसके अलावा गरीब परिवार को चार सौ पचास रुपये में गैस सिलेंडर देने का भी वादा किया गया है। 10 लाख सरकारी नौकरी, चार सौ पचास रुपये में एलपीजी सिलेंडर, महिलाओं को पच्चीस सौ रुपये हर महीने, वहीं सरना धर्म कोड लागू करना और धान की एमएसपी बत्तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल किया जाएगा। झामुमो, राजद और कांग्रेस विनाश के दूत योगी आदित्यनाथ। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा, राजद और कांग्रेस का गठबंधन Jharkhand के विकास के लिए नहीं है, ये विनाश के दूत हैं, भ्रष्टाचार के फरिश्ते हैं। यहाँ की सरकार ने बांग्लादेशी घुसपैठियों को वोट बैंक के लिए प्रश्रय दिया है। राज्य के विकास के लिए एनडीए के प्रत्याशियों को विजयी बनाकर यहाँ सरकार बनाए। वे मंगलवार को जमशेदपुर में आयोजित जनसभा को संबोधित कर रहे थे। झामुमो, राजद और कांग्रेस पर हमला के बाद योगी आदित्यनाथ ने एनडीए के संकल्प पत्र को दोहराया है। उन्होंने कहा है कि एनडीए की सरकार बनी तो gogo didi yojna से हर महीने महिलाओं को इक्कीस सौ रुपये दिए जाएँगे। वहीं इक्कीस लाख लोगों को पक्का घर दिया जाएगा, बालू फ्री में दी जाएगी। ये सभी लाभ झारखंडियों को दिए जाएँगे, बांग्लादेशी घुसपैठियों को नहीं। चूल्हा खर्चा दिया नहीं, मैया बापा योजना लेकर आ गए पूर्णिमा। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में उड़ीसा के राज्यपाल रघुवर दास की पुत्र वधू पूर्णिमा दास साहू ने Hemant Soren सरकार पर जमकर हमला बोला है। पूर्वी सिंहभूम जिले के जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा सीट क्षेत्र में उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आने से पहले पूर्णिमा ने Jharkhand की Hemant Soren सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाए हैं। बता दें, जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी की युवा उम्मीदवार पूर्णिमा ने साकची के अम्बागान में आयोजित जनसभा में कहा है कि Hemant Soren सरकार ने वर्ष 2019 के चुनाव में जो वादे किए थे उसे पूरा किए नहीं। उन्होंने कहा है कि महिलाओं से वादा किया था कि चूल्हा खर्च देंगे, लेकिन Jharkhand की माताओं बहनों को एक पैसा नहीं दिए। अब जब चुनाव आया है तो कहते हैं कि हम मैया और बापा योजना लाए हैं। बरहेट में भिड़े बीजेपी जेएमएम कार्यकर्ता। बरहेट विधानसभा के कटहलबाड़ी पंचायत के माधोपाड़ा गाँव में मंगलवार को बवाल हो गया है। यहाँ बीजेपी और जेएमएम कार्यकर्ता में भिड़ंत हो गई है। दोनों दलों के कार्यकर्ताओं के बीच जमकर हाथापाई हुई है। हालाँकि मामला ज्यादा बिगड़ता देख इससे पहले मौके पर पुलिस पहुँच गई और पुलिस ने स्थिति पर काबू पाया है। दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर हमले का आरोप लगाया। वहीं घटना को लेकर बीजेपी कार्यकर्ताओं ने कहा है कि हम लोग जनसंपर्क अभियान कर रहे थे, इसी दौरान जेएमएम के कार्यकर्ताओं ने हमें प्रचार करने से रोका। बीजेपी कार्यकर्ताओं ने कहा है कि जेएमएम के लोग कहने लगे कि वो इन्हें यहाँ प्रचार नहीं करने देंगे। वहीं झामुमो कार्यकर्ताओं ने कहा है कि भाजपा कार्यकर्ता गाँव में पैसा बांट रहे थे, जब हमने इसका विरोध किया तब वे लोग उल्टे हम लोगों से झगड़ा करने लगे। इसी दौरान वो हाथापाई पर उतारू हो गए। नक्सली होने के आरोप में जेल में बंद लोगों को निकालेंगे बाहर सीएम हेमंत। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि पहले चुनाव पाँच चरणों में होते थे, इस बार दो चरणों में हो रहा है। विपक्ष के तमाम केंद्रीय नेता Jharkhand में आ गए हैं, पर सैकड़ों पर हम अकेले भारी हैं। यहाँ के लोगों को नक्सली के नाम पर जेल में भेज दिया गया है। ऐसे सभी लोगों को सरकार बनने के बाद जेल से बाहर निकालेंगे। वे मंगलवार को जगन्नाथपुर विधानसभा क्षेत्र से सरांडा स्थित छोटा नागपुर में कांग्रेस प्रत्याशी सोनाराम सिक्कू के पक्ष में आयोजित चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे थे।
मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमें जेल भेजने से लेकर विधायकों को खरीदने का प्रयास कर सरकार को गिराने का असफल प्रयास किया गया। भाजपा नहीं चाहती है कि आदिवासियों और मूलवासियों का विकास हो। सरकार के कार्यकाल पूरा होने में एक माह बाकी था, एक महीने पहले ही चुनाव करा दिया गया। चुनाव आयोग, सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स समेत सभी विभाग इनकी कठपुतली है। गिरिडीह का समुचित विकास करेगी नवीन आनंद। गिरिडीह विधानसभा क्षेत्र के jlkm प्रत्याशी नवीन आनंद चौरसिया ने मंगलवार को पीराटंड प्रखंड के कई इलाकों का दौरा किया। उन्होंने हारला डी, खुखरा, सिमरा कोड़ी आदि इलाकों में जनसंपर्क किया है। इस दौरान जनता से संपर्क कर वोट देने की अपील की। श्री चौरसिया ने कहा कि गिरिडीह विधानसभा क्षेत्र का समुचित विकास उनकी प्राथमिकता है। जन जन तक विकास की रोशनी पहुँचाने के लक्ष्य के साथ वह चुनावी मैदान में हैं। उन्होंने कहा कि गिरिडीह विस क्षेत्र की जनता कई समस्याओं से जूझ रही है। सड़क, बिजली, शिक्षा, स्वास्थ्य की कमी के कारण लोग परेशान हैं। उन्होंने कहा है कि आधारभूत संरचना सुदृढ़ करना उनका उद्देश्य है। कहा है कि जनसंपर्क के दौरान लोगों का स्नेह उन्हें मिल रहा है, जन जन का समर्थन मिल रहा है। जनता के आत्मीय स्वागत ने उनके संकल्प को और मजबूत किया है। उन्होंने जनता से समर्थन की अपील करते हुए गिरिडीह विधानसभा क्षेत्र के उज्जवल भविष्य में अपनी भूमिका निभाने का आह्वान किया है। भाजपा का संकल्प पत्र नहीं बल्कि मोदी की गारंटी है अन्नपूर्णा देवी। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री सह सांसद अन्नपूर्णा देवी और भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर नीरा यादव ने वसुंधरा गार्डन में साझा प्रेस वार्ता कर भाजपा के संकल्प पत्र को जारी किया। इस दौरान अन्नपूर्णा देवी ने कहा है कि यह भाजपा का संकल्प पत्र नहीं बल्कि मोदी की गारंटी है। संकल्प पत्र में महिलाओं, युवाओं, गरीबों, अभिवंचितों, किसानों, आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों सहित सभी वर्गों के हितों का ध्यान में रखा गया है। उन्होंने Hemant Soren सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि वर्ष 2019 के विधानसभा चुनाव में राज्य की जनता झांसे में आ गई थी, परंतु अब राज्य की जनता Hemant Soren के भ्रष्ट सरकार से उब चुकी है। इस बार राज्य की जनता Hemant Soren की सरकार को उखाड़ फेंकेगी और राज्य में एनडीए की सरकार बनेगी। केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि राज्य में एनडीए की सरकार बनते ही संकल्प पत्र में किए गए सभी वादों को धरातल पर उतारा जाएगा। नहाय खाए के साथ लोक आस्था का महापर्व छठ शुरू। लोक आस्था और सूर्योपासना का चार दिवसीय छठ महापर्व मंगलवार से नहाय खाए के साथ शुरू हो गया है। इस चार दिवसीय महापर्व के पहले दिन व्रतियों ने अपने घरों में गेहूँ और चावल को सुखाने के साथ साथ बर्तनों की साफ सफाई की। व्रत के लिए चावल, चना दाल और कद्दू की सब्जी बनाई गई, जिसे पूरे श्रद्धा के साथ ग्रहण किया गया। इधर छठ पर्व के आगमन से ही गली मोहल्लों में छठ मैया के गीत गूंजने लगे हैं, जिससे वातावरण भक्तिमय हो उठा है और छठ घाटों की साफ सफाई भी पूरी कर ली गई है ताकि श्रद्धालुओं को कोई परेशानी न हो। वहीं शहर में विभिन्न स्थानों पर भगवान भास्कर की प्रतिमाएँ भी स्थापित की जा रही है। इंद्रवा छठ तालाब, पानी टंकी रोड और तिलैया बस्ती स्थित भास्कर मंदिर में भी सजावट का काम चल रहा है।
बालू माफिया का होगा सफाया योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मंगलवार को जन आशीर्वाद सभा को संबोधित करने डोमचांच के सीएम हाई स्कूल मैदान पहुँचे। मौके पर उन्होंने बिना नाम लिए विपक्षी गठबंधन के उम्मीदवार पर निशाना साधते हुए कहा है कि भाजपा की गारंटी में शामिल है घर बनाकर देना व साथ ही मुफ्त में बालू देना। जब बालू मुफ्त में मिलेगा तो बालू माफिया का भी सफाया हो जाएगा। Jharkhand में बालू माफिया, शराब माफिया, वन माफिया, भू माफिया फल फूल रहे हैं। माफिया का उपाय सिर्फ भाजपा है। उत्तर प्रदेश में पहले माफिया सीना तान कर चलते थे, पर 2017 में जब से हमारी सरकार आई है और बुलडोजर चला तो दुर्दरता माफियाओं ने भी यूपी छोड़ दिया। कुछ जेल में है तो कुछ राम नाम सत्य की यात्रा पर चल रहे हैं। योगी ने Jharkhand में लूट का उदाहरण देते हुए कहा है कि एक आलमगीर आलम है और दूसरा औरंगजेब ने मंदिरों को नष्ट किया, वहीं दूसरे ने Jharkhand को लूटा। लूट का पैसा नौकरों के पास रखा, लूट का इससे घटिया दूसरा कोई नहीं दिखाया। योगी ने देश की सुरक्षा स्वाभिमान का हवाला देते हुए कहा कि भाजपा ने देश की सुरक्षा के साथ समझौता नहीं किया। आज चीन की सेना पीछे हट रही है और भारत की सेना गश्त कर रही है। रांची के तिहत्तर फेमस अस्पतालों पर होगा एक्शन। Jharkhand की राजधानी रांची के तिहत्तर अस्पतालों पर क्लिनिक इस्टेब्लिशमेंट एक्ट के तहत कार्रवाई करने की तैयारी है। इन अस्पतालों में आयुष्मान योजना का लाभ मरीजों को नहीं मिल सकेगा। इन अस्पतालों ने अपने अस्पताल के नाम के साथ रिसर्च शब्द लगाया है, जबकि आज तक किसी प्रकार का कोई रिसर्च हुआ ही नहीं। इन अस्पतालों में छोटे नर्सिंग होम से लेकर बड़े अस्पताल तक शामिल हैं। सिर्फ रिम्स, सीआईपी और रिनपास में ही शोध कार्य किए जा रहे हैं। Civil surgeon doctor Prabhat Kumar ने इन अस्पतालों को नोटिस देते हुए पूछा है कि आज तक आप लोगों द्वारा कौन सा शोध कार्य किया गया। इन सभी अस्पताल प्रबंधकों को एक सप्ताह के अंदर अपने शोध कार्य की रिपोर्ट जमा करने को कहा गया है। रिपोर्ट जमा नहीं होने पर इन सभी पर कार्रवाई की जाएगी, साथ ही रिसर्च जैसे शब्दों को हटाया जाएगा। लातेहार में जेजेएमपी उग्रवादियों ने कोयला लदे वाहन फूका। लातेहार के बालूमाथ थाना क्षेत्र अंतर्गत सीसीएल द्वारा संचालित मगध कोलवरी के गेटी टांड ग्राम के समीप मंगलवार की शाम रात्रि लगभग सात बजकर पैंतालीस मिनट पर जेजेएमपी के हथियारबंद उग्रवादियों ने दो कोयला लदे वाहन में आग लगा दिया है, जिससे दोनों वाहन जलकर खाक हो गया। मिली जानकारी के अनुसार मगध कोलवरी से एक ट्रक एवं एक ट्रेलर कोयला लोड कर बालूमाथ की ओर आ रहा था। इसी बीच पाँच से छह वर्दीधारी हथियारबंद उग्रवादी गोली तांड चौक के समीप पहुंचकर दोनों वाहनों को हथियार के बल पर जबरन रोककर अपने साथ लाए पेट्रोल छिड़क कर दोनों वाहनों को आग के हवाले कर दिया है। छठ पर शहर का ट्रैफिक बदलेगा, दो दिन भारी वाहनों की नो एंट्री। आस्था का महापर्व छठ मंगलवार को नहाय खाय के अनुष्ठान के साथ शुरू हो गया है। सात और आठ नवंबर को घाटों पर भगवान सूर्यदेव को अर्घ अर्पित किया जाएगा। बड़ी संख्या में लोग भगवान सूर्य को अर्घ देने के लिए तालाब और नदियों के घाट पर जाते हैं। इसको लेकर रांची ट्रैफिक पुलिस ने शहर की यातायात व्यवस्था को बदलाव किया है। इसके तहत सात नवंबर को सुबह आठ बजे से अगले दिन आठ नवंबर सुबह आठ बजे तक शहर में मालवाहक और भारी वाहनों के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है।
जानकारी के अनुसार निर्धारित समय में मालवाहक और भारी वाहन रिंग रोड होते हुए अपने गंतव्य तक जाएंगे। इससे संबंधित आदेश मंगलवार को ट्रैफिक एसपी कैलाश करमाली ने जारी किया है। सीबीआई की बड़ी कार्रवाई, तीन राज्यों में बीस ठिकानों पर छापेमारी। साहेबगंज में 1250 करोड़ रुपए के अवैध पत्थर खनन मामले में भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम के तहत जांच कर रही सीबीआई की टीम ने मंगलवार को तीन राज्यों के बीस ठिकानों पर एक साथ छापेमारी की है। यह छापेमारी बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, नेताओं व नौकरशाहों के करीबी प्रेम प्रकाश आदि से जुड़े ठिकानों पर हुई है। इनमें पटना के एक, कोलकाता के दो, साहेबगंज के तेरह, रांची के तीन व गुमला के एक ठिकाने शामिल हैं। इस छापेमारी में सीबीआई ने लगभग 60 लाख रुपए नकदी, एक किलोग्राम सोना, एक पॉइंट दो किलोग्राम सोना चांदी के गहने, इकसठ कारतूस व चल अचल संपत्ति से संबंधित भारी मात्रा में दस्तावेज, सेल कंपनियों में निवेश से संबंधित कागजात भी जब्त किए हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी और अमित शाह पर जमकर बरसे। Jharkhand में विधानसभा चुनाव को लेकर रामगढ़ जिले के सीमावर्ती क्षेत्र में हुआंग बलसगरा में मंगलवार को कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी जयप्रकाश भाई पटेल के पक्ष में चुनावी सभा किया। उन्होंने जनसभा में उपस्थित लोगों से कांग्रेस उम्मीदवार जयप्रकाश भाई पटेल के पक्ष में मतदान करने की अपील की। इस मौके पर मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ Jharkhand कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष केशव महतो भी उपस्थित थे। चुनावी सभा को संबोधित करते हुए मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी और अमित शाह पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा, अगर Jharkhand में बांग्लादेशी घुसपैठ घुसे हैं तो क्या कर रही है केंद्र की मोदी सरकार। और भी कई तरह के आरोप लगाते हुए लोगों से कहा, हम लोग जुमलेबाजी वाली बात नहीं करते, जो वादा करते हैं उसे पूरा भी करते हैं। इसलिए इस बार मांडू विधानसभा सीट से इंडिया गठबंधन प्रत्याशी कांग्रेस के उम्मीदवार जयप्रकाश भाई पटेल को अपना कीमती वोट देकर भारी से भारी मतों से विजयी बनाकर Jharkhand में फिर से एक बार Hemant Soren के नेतृत्व में सरकार बनानी है। धन्यवाद।